Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 22nd of July 2021. तो गाइस आज है तारीख 22 जुलाई 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs का वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है स्वेज कैनाल को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल जहां पे सरकार क्लेम ये करती है कि देखो ये ऑक्सीजन की कमी की वजह से ना किसी की भी डेथ नहीं हुई है। अभी आर्टिकल पिछले दो दिन से लगातार न्यूज़ में है और इस आर्टिकल को आगे भी यहाँ पर दिया गया है, तो मैं वहाँ आगे इसके बारे में और भी बातें आपको बताने वाला हूँ। बट यहाँ पर ये आर्टिकल क्या बोलता है कि सेंटर ने राज्यसभा में ट्यूसडे वाले दिन क्लेम ये किया है कि देखो ये जो मेडिकल ऑक्सीजन है इसकी कमी की वजह से किसी भी कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स की डेथ नहीं हुई है। हालांकि बहुत सारे लोग इस चीज़ को अपोज कर रहे हैं, करना भी चाहिए। बहुत सारे लोग यहाँ पे डायरेक्टली ये भी बोल रहे हैं कि देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा यहाँ पे हुआ है कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से बहुत सारे कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स की डेथ हुई है और आप लोगों को भी मालूम होगा ये डेटा कितना सही है, ठीक है। Then उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया है, देखो कि ये जो कोविड नाइन्टीन का आपका डेथ सर्टिफिकेशन देखने को मिलेगा उसके अंदर ऐसा कोई भी रिकॉर्ड नहीं है कि हाँ भाई ऑक्सीजन की कमी की वजह से उस पर्टिकुलर व्यक्ति की डेथ हुई हो, तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे बार बार उसी चीज़ के बारे में बोला गया है, ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं है कि जो हम लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेट कर सकें, बस एक ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। बट जो भी और इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी रिलेट होगी वो सब हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। इसी से रिलेटेड एक और आर्टिकल दिया गया है आगे थोड़ा सा, तो वहाँ पर चल के हम लोग इसके बारे में और भी बातें करने वाले हैं। Then उसके बाद ये है आज का नेक्स्ट आर्टिकल जहाँ पे पेगासस स्पाईवेयर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आपको मालूम होगा। बोला यह जा रहा है लगभग 10 प्राइम मिनिस्टर हैं इस पेगासस स्पाईवेयर की लिस्ट में। आपको मालूम होगा अभी क्या हुआ है कि इंडिया के अंदर जो एक न्यूज़ एजेंसी है the wire, उसने क्या किया, उसने ये काम किया है कि एक ये बोला है कि इंडिया जो है आज के टाइम पर पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर रहा है, यानी ये जो जासूसी वाला एक तरीके से मालवेयर है इसका इस्तेमाल कर रहा है अपनी कंट्री के अंदर जो जर्नलिस्ट हैं उनको एक तरीके से उनकी जासूसी करने के लिए।
अपने जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनकी जासूसी करने के लिए यहाँ पर ऐसा the wire ने बोला था। The wire के साथ और भी बहुत सारी इंटरनेशनल एजेंसी थी, उन्होंने भी यहाँ पर ये बोला है। नाउ अब इन्होंने क्या किया था, एक लिस्ट यहाँ पर लंबी चौड़ी बता दी और लिस्ट के अंदर बहुत सारे नाम दे दिए गए कि हाँ भाई इन इन लोगों के फ़ोन के अंदर ये पेगासस स्पाईवेयर देखने को मिलेगा, सरकार जो है इन इन लोगों के ऊपर ये जासूसी कर रही है, ऐसा यहाँ पर ये बोला गया था। जैसे कि इस लिस्ट के अंदर राहुल, राहुल गांधी वगैरह के नाम भी आपको देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि उस लिस्ट के अंदर अभी और भी बहुत सारे नंबर हैं, जैसे कि जो ये फ़ोन नंबर्स हैं, बहुत सारे जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है उनके फ़ोन नंबर्स आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। एक तरीके से जो ये पेगासस स्पाईवेयर है इसकी, इसको, इसको इस्तेमाल करके बहुत सारे लोगों को और भी ज़्यादा टारगेट किया गया है। और कौन-कौन से लोग हैं तो यहाँ पर आपको ये लिस्ट देखने को मिलेगी, जैसे कि, अ, प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस हो गए इमैनुअल मैक्रोन, देन प्रेसिडेंट, अ, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है इमरान खान, देन उसके बाद president of South Africa Cyril Ramaphosa, then उसके बाद president of Iraq Barham Salih, और भी बहुत सारे लोग आपको देखने को मिलेंगे, किंग ऑफ मोरक्को। तो ये इन सब लोगों के ऊपर भी ये पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट बोलता है। ठीक है, जो टेलीफोन नंबर्स हैं लगभग ये 10 प्राइम मिनिस्टर के लिंक करे गए हैं और बोला यह जा रहा है कि इनके फ़ोन के अंदर भी ये पेगासस स्पाईवेयर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो पेगासस स्पाईवेयर है ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो पिक्चर है वो वापस से यहाँ पर रिवाइज़ किया गया है, वापस से यहाँ पर ये सारी चीज़ें एज इट इज़ बताई गई हैं, तो यहाँ पर ज़्यादा टाइम वेस्ट करना बेकार है। फिलहाल यहाँ पर हम लोग अपने एग्जाम के लिए बात करते हैं ये पेगासस स्पाईवेयर के बारे में। पिछले 3-4 दिनों से लगातार ये चर्चा में है। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर 3 साइबर सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखो ये जो पेगासस है ना, बेसिकली एक जानवर होता है, हॉर्स होता है जिसके बड़े-बड़े पंख होते हैं, जैसे मैंने आपको काफ़ी बार पिक्चर में दिखाया भी है। अब यहाँ पे पेगासस स्पाईवेयर एग्जैक्टली क्या है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ये एक मालवेयर है। ठीक है, मालवेयर क्या है, अब यहाँ पर क्या होता है, देखो मालवेयर जो कि आपके कंप्यूटर्स को, फ़ोन को, ठीक है, हैक कर सके, वहाँ का जो अपना आपका डेटा है वो वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सके। तो ये जो मालवेयर है इसको यहाँ पर एज अ स्पाईवेयर बोला गया है, मतलब कि जासूसी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर इसको इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है कि आपका जो डिवाइस है, फ़ोन डिवाइस हो गया, उससे जो भी एक्सेस है वो निकाल सकें, आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, साथ ही साथ जो ईमेल्स हैं, जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है, इन सब चीज़ों को यहाँ पर निकाला जा सकता है, उनको एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है। अब क्वेश्चन ये है, ये जो स्पाईवेयर है किसने बनाया है? ये जो पेगासस स्पाईवेयर है इसको डेवलप किया है इजरायली फर्म ने, जिसको एनएसओ ग्रुप बोला गया है, इसने बनाया था 2010 के अंदर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारी कंट्रीज़ ने इस स्पाईवेयर को खरीदा है अपने यहाँ जर्नलिस्ट वगैरह को ज-, उनकी जासूसी करने के लिए, जैसे कि बांग्लादेश ने खरीद रखा है, देन उसके बाद सऊदी अरेबिया ने खरीद रखा है। तो अभी यहाँ पर the wire का इल्ज़ाम ये भी है कि भारत के पास भी, यानी कि जो इंडियन गवर्नमेंट है वो भी यहाँ पर इसी स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर रही है अपने बहुत सारे जर्नलिस्ट के ऊपर जासूसी करने के लिए। ठीक है, यहाँ पे होगा क्या कि देखो बहुत सारा ये सिनेरियो देखने को मिलता है जो स्पाईवेयर है। अब आपका क्वेश्चन ये होगा ये वर्क कैसे करता है।
देखो पहले ना इसके अंदर एक इफेक्ट था जिसको हम लोग फिशिंग इफेक्ट बोलते हैं। अब यहाँ पर ये काफ़ी एडवांस हो चुका है। फिशिंग इफेक्ट मतलब कि आपके फ़ोन में एक लिंक आएगा, अगर आपने उस लिंक पर क्लिक कर दिया है, अगर जैसे ही आपने उस फ़ोन पर उसी लिंक पर क्लिक किया तो क्या होगा, तुरंत आपके फ़ोन में वो पेगासस स्पाईवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। देन जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा तो आपके फ़ोन की जो इन्फॉर्मेशन है वो एक्सट्रैक्ट करी जा सकती है। देन उसके बाद क्या होता है, अभी ये एडवांस लेवल पर पहुंच चुका है। अभी यहाँ पर ये जीरो क्लिक अटैक यहाँ पर इसको बोला जाता है। जीरो क्लिक अटैक, यहाँ पर आपको क्लिक करने की ज़रूरत ही नहीं है। आपके फ़ोन में कॉल आएगी, खासकर ये बोला जाता है व्हाट्सएप के ऊपर एक कॉल आती है, वॉइस कॉल आती है और फिर वो सब डेटा भी डिलीट हो जाता है। प्लस जैसे ही कॉल आती है ये पेगासस स्पाईवेयर आपके फ़ोन में भी इंस्टॉल हो जाता है। तो ये सिनेरियो यहाँ पर देखने को मिलता है जिससे किसी को कुछ पता भी नहीं चलता, प्लस ये स्पाईवेयर आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। क्वेश्चन ये है कि स्पाईवेयर से किस किस को टारगेट किया गया है, तो जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हो गए, जर्नलिस्ट, लॉयर्स, यहाँ पर दुनिया भर में आप देख पाओगे इन्हीं को टारगेट किया गया है बहुत सारी सरकारों के द्वारा। ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है कि जो भी गवर्नमेंट के खिलाफ भी बोलता है, ठीक है, यहाँ पे जो पॉपुलर पर्सनैलिटीज़ हैं उनको टारगेट किया गया है। अभी the wire का कहना है कि इंडिया के अंदर बहुत सारे इंडियन मिनिस्टर्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, अपोजिशन लीडर हैं, उन सब का नाम भी इस लिस्ट के अंदर है और अभी उस लिस्ट के अंदर और भी बहुत सारे नाम दे दिए गए हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, ये हो गया इन्फॉर्मेशन। देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। यहाँ पर चर्चा हो रही है, एक स्टडी पब्लिश करी गई और ये जो स्टडी है ना काफ़ी ऑथेंटिक है क्योंकि बहुत सारे रिसर्चर्स ने मिलकर इस, इस स्टडी को पब्लिश किया है। बोला ये जा रहा है लगभग 1.2 लाख इंडियन चिल्ड्रन हैं जिन्होंने अपने माता पिता को खोया है इस कोविड नाइन्टीन के सिनेरियो में। लगभग यहाँ पर 1.19 लाख चिल्ड्रन है भारत के अंदर जिन्होंने अपने प्राइमरी केयर गिवर्स को खोया है। खासकर अगर आप बात कर सकते हो पेरेंट्स की, चाहे किसी किसी बच्चे ने अपने फादर को खोया हो, किसी बच्चे ने अपने मदर को खोया हो, लेकिन ऐसा भी यहाँ पर देखने को मिला है जहाँ पर दोनों ही पेरेंट्स को खोया हो। तो ऐसे बहुत सारे आपको ये बच्चे देखने को मिलेंगे और ये सब कोविड की वजह से हुआ है। देन उसके बाद आप देख पाओगे कि क्या इंडिया के अंदर ही ऐसा सिनेरियो हुआ है, तो इंडिया के अलावा बहुत सारी कंट्रीज़ और हैं जैसे कि मैक्सिको, ब्राज़ील के अंदर और भी ज़्यादा यहाँ पर ये कंडीशन देखने को मिली है। और ये सारी स्टडीज़ पब्लिश करी गई हैं द लैंसेट के अंदर। दुनिया भर में अगर हम लोग बात करें तो 11.34 लाख बोला ये जा रहा है कि इतने लोग जो है ये डेटा पूरा उठता है। अभी एग्जैक्टली मैं बताऊं, जो चिल्ड्रन है उन्होंने लगभग अपने मदर या फिर फादर को एक तरीके से लॉस किया है। दुनिया भर में 10.42 लाख यहाँ पर ये मदर या फादर को लॉस किया गया है। ठीक है, ऐसा चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली है जिसके अंदर से इंडिया को अगर हम कंपेयर करें तो 1.16 लाख जो है इंडिया के अंदर ये आप कह सकते हो कि बच्चे हैं जिन्होंने यहाँ पर ऐसी चीज़ें देखी हैं, उन्होंने अपने केयर गिवर्स को खोया है इस कोविड के टाइम पर। ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं और जो ये स्टडी है यहाँ पर ये पूरी तरह से पब्लिश करी गई है बहुत सारी कंट्रीज़ के द्वारा, ठीक है, और बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर बहुत सारे रिसर्चर्स के द्वारा, जो भी रिसर्चर्स हैं कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स टीम के, यूएस सेंटर के, उसके बाद इंपीरियल कॉलेज कॉलेज लंदन, देन उसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, वर्ल्ड बैंक हो गया, तो इन सब ने मिलकर इस स्टडी को कंडक्ट किया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दुनिया भर में पंद्रह लाख से भी ज़्यादा ऐसे चिल्ड्रन आपको देखने को मिल पाएंगे जिन्होंने primary plus secondary care givers को खोया है। ऐसी चीज़ें यहाँ पर हैं। देन उसके बाद कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो इंडिया के अलावा और भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि इसी के अंदर वल्नरेबल सेक्शन के अंदर आ जाती हैं, जैसे कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा ये सिनेरियो देखने को मिला है South Africa, Mexico, Brazil, Colombia, Iran, US, Argentina, यहाँ सभी जगह पर भी आप देख पाओगे बहुत ज़्यादा ये डेथ हुई है और बहुत ज़्यादा यहाँ पर चिल्ड्रन ने सफ़र किया है इस कोविड नाइन्टीन की वजह से। ये पूरा का पूरा आर्टिकल यहाँ पर यह बोलता है। देन उसके बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे एक छोटा सा आर्टिकल है जहाँ पर बोला जा रहा है सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं जो कि हमारे नए मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन्होंने यहाँ पर एक एडवाइजरी कमेटी बना दी है। अब यहाँ पर ये जो एडवाइजरी कमेटी है इसका अलग अलग काम होगा। आप कह सकते हो कि जो ये एडवाइजरी कमिटीज़ बनाई गई हैं ये तीन कमिटीज़ को सेटअप किया गया है, तीन अलग अलग कमेटी है। एक कमेटी बनाई गई है एयरप्लेन्स के लिए, एक एयरपोर्ट्स के लिए, थर्ड जो बनाई गई है मेंटेनेंस के लिए, रिपेयर के लिए। यहाँ पर ये देखने को मिलेगा तीन कमिटीज़ को। ये जो कमिटीज़ हैं ये अलग अलग यहाँ पर इनका वर्क होने वाला है, ठीक है। इसके अंदर आपको बहुत बड़े बड़े चेयरमैन देखने को मिलेंगे। एक तरीके से बहुत सारे जो मेंबर्स हैं ना वो सब अलग अलग एयर एयरलाइन एयरलाइन कंपनीज़ के मेंबर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप कह सकते हो इंडिगो के चेयरमैन हैं राहुल भाटिया, ये इसके मेंबर हैं। स्पाइस जेट के चेयरमैन हैं, उसके बाद और भी वेरियस एयरलाइंस के चेयरमैन हैं, गो एयर के, देन उसके बाद एयर एशिया के। तो यहाँ पर इन सभी को इसके अंदर लिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर आप देख पाओगे फार्मर्स जो हैं आज के टाइम पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं पार्लियामेंट के पास में। पार्लियामेंट में मानसून सेशन स्टार्ट हो चुका है, इसी के साथ यहाँ पर फार्मर्स का प्रोटेस्ट भी स्टार्ट हो चुका है। काफ़ी लंबे समय से ये प्रोटेस्ट चलता हुआ आपको नजर आएगा, दस महीने से भी ज़्यादा यहाँ पर हो चुके हैं, प्रोटेस्ट लगातार जारी है। क्वेश्चन ये है कि ये प्रोटेस्ट किस चीज़ के बारे में हो रहा है, तो हमने काफ़ी बार डिस्कशन किया है। जो तीन फार्म लॉस बिल पास किए गए थे, ठीक है, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर एक तरीके से ये प्रोटेस्ट हो रहा है। क्वेश्चन ये है कि वो तीनों फार्म लॉस का नाम क्या है, ज़रा ये नीचे कमेंट सेक्शन बता देना। बहुत टाइम हो गया है ये क्वेश्चन पूछे हुए और काफ़ी लंबा समय हो गया है हम तो एक बार रिवाइज ज़रूर कर लेना ये क्या है फार्म बिल्स, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है वो। तीनों फार्म बिल्स को एक बार रिवाइज कर लेना, तीनों फार्म बिल्स के नाम क्या है ये भी ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसके अंदर और ज़्यादा आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा जो कि पढ़ने लायक हो। देन उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल है, लाइट वेट एंटी टैंक जो मिसाइल है उसको टेस्ट कर लिया गया है डीआरडीओ के द्वारा। डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने ये काम करके दिखाया है। एक नए जनरेशन की Akash surface to air missile, यानी कि ज़मीन से हवा में ये छोड़ने वाली ये मिसाइल है, इसका जो टेस्टिंग है वो सक्सेसफुली हो चुका है वेडनेसडे में और डीआरडीओ ने ये काम करके दिखाया है। इंडिया के अंदर डीआरडीओ, इसरो दोनों ही अलग लेवल पर चल रही हैं। आप देख पाओगे डीआरडीओ ने ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट्स देखने को मिलते हैं, हर हफ्ते यहाँ पे हम लोगों को ऐसा डेवलपमेंट देखने को मिलता है, ऐसा होना भी चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो इंटीग्रेटेड टेस्ट है ये ओडिशा कोस्ट से करा गया है और यहाँ पर डीआरडीओ का ये जो टेस्ट है ये सक्सेसफुली हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पर सेपरेटली बोला यह जा रहा है डीआरडीओ ने डीआरडीओ ने एक और टेस्टिंग सक्सेसफुली करी है, वो है आप कह सकते हो man portable anti tank guided missile, यानी कि इंसान जो है उस मिसाइल को एक तरीके से ले जा सकता है इधर से उधर, ठीक है। तो मैन पोर्टेबल यहाँ पर ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, तो इसकी भी टेस्टिंग हो चुकी है, ये भी यहाँ पर सक्सेसफुली वर्क कर चुका है, तो ऐसे यहाँ पे बोला गया। देन उसके बाद डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये बोला ये जो आकाश मिसाइल है इसको टेस्टेड किया गया था इतने बजे बारह पैंतालीस के आसपास, यहाँ पर टाइम पीरियड है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये मायने नहीं रखता है। देन उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि एक तरीके से बोला यह जा रहा है इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया होने वाली है और एक तरीके से ये जो वेपन सिस्टम है ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से वर्क करेगा और हम लोगों को थोड़ा सा जो हमारा डिफेंस सेक्टर है उसको और पावर देता हुआ नजर आएगा। ये जो आकाश मिसाइल है, ये जो वेरिएंट है आकाश मिसाइल का, ठीक है, ये काफ़ी बेटर है बोला जा रहा है। जो दूसरे वर्जन है उनसे काफ़ी ज़्यादा बेटर आपको देखने को मिलेगा, लगभग 25 किलोमीटर तक का डिस्टेंस या ट्रैवल कर सकता है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली हैं। जो डिफेंस मिनिस्टर है हमारे, उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया, बधाइयाँ दी हैं इंडियन एयरफोर्स को और भी बहुत सारी प्रोडक्शन एजेंसीज़ को जिन्होंने मिलकर ये पूरा का पूरा जो टेस्ट है वो सक्सेसफुली कंडक्ट कर लिया है। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। देन उसके बाद है ये वाला नेक्स्ट आर्टिकल जहाँ पर चर्चा हो रही है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और जो पाकिस्तान के रेंजर्स हैं, इन दोनों ने मिलकर अपनी मिठाइयों का एक्सचेंज किया है। कब? ये ईद के दिन, ठीक है। यहाँ पे जब कल यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया ईद, तो उसी अवसर पर यहाँ पर ईद उल अज़हा के अवसर पर ही जो पाकिस्तान के रेंजर्स हैं उसी के साथ जो हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है दोनों ने मिठाई को एक्सचेंज किया है। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे इस प्रकार से ये पिक्चर भी द हिंदू के अंदर ये देखने को मिल जाएगा। नाउ बात ये करते हैं कि देखो ये भी जो भी स्वीट्स वगैरह एक्सचेंज करी गई हैं, कौन से ओकेशन पर करी गई हैं आपको देखने को मिल जाएगा। ये काम 2020 में नहीं हुआ था, ये लगभग आप कह सकते हो 2019 के बाद यहाँ पर ये सिनेरियो देखने को मिला है। 2019 से पहले यहाँ पर ये होता था, बट यहाँ पे 2019 के बाद यहाँ पर ये चीज़ें रोक दी गई थी। क्यों रोक दी गई थी आपको मालूम होगा, हमने आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, 35 ए को एब्रोगेट किया, तो उसी की वजह से यहाँ पर ये काम रुक गया था। लेकिन अभी यहाँ पर फिर से ये चीज़ें रिज्यूम होती हुई नजर आई हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ठीक है। एक एक्सचेंज हुआ है और ये जो है एक्सचेंज मैंने बताया आपको साल 2019 से पहले हुआ करता था, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तानी साइड से इस चीज़ को रोक दिया गया था पूरी तरह से। जब यहाँ पर हमारी नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट ने एक तरीके से आर्टिकल 370 और 35 ए को एब्रोगेट किया था, उसके बाद यहाँ पर ये सारी चीज़ें रोक दी गई थी। नाउ अब वापस से रिज्यूम हो चुकी हैं, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात करी जा रही है। जो बीएसएफ गार्ड हैं, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेंगे। ये जो बीएसएफ है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये गार्ड करता है किसको, लगभग 2290 किलोमीटर का इंडिया पाकिस्तान इंटरनेशनल बॉर्डर है, यहाँ पर वो पूरी तरह से गार्डिंग करते हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इसी वजह से इनको बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स भी बोला जा रहा है। और यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप लोग ध्यान रख सकते हो और ज़्यादा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। इंटरनेशनल रिलेशंस में इंडिया पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ ऐड करने लायक है।
देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। यहाँ पे चर्चा हो रही है एनजीएमए के बारे में। यह है national gallery of modern art. अब यहाँ पे national gallery of modern art को वापस से रिनोवेट किया जाएगा, नया किया जाएगा, ऐसा हमारे मिनिस्टर बोलते हैं। Union culture minister G Kishan Reddy, वो वेडनेसडे में यहाँ पर उन्होंने ये सारी चीज़ें बोली हैं कि एनजीएमए को जल्द से जल्द रिनोवेट करने वाले हैं, इसको पूरी तरह से रीऑर्गेनाइज करने वाले हैं। और एक तरीके से यहाँ पर ये भी एक पार्ट है किसी चीज़ का जो सेवेंटी फाइव इंडिपेंडेंस डे हम लोग अगले साल मनाने वाले हैं, ठीक है। तो उसी चीज़ को सपोर्ट करते हुए हम लोग यहाँ पर ये काम भी करने वाले हैं। जो भी हमारी मॉडर्न गैलरी आर्ट है उसको वापस रिनोवेट करेंगे, चीज़ों को वापस से रीऑर्गेनाइज करते हुए हम लोग नजर आएंगे और मतलब चीज़ों को वापस से थोड़ा बहुत अच्छा से यहाँ पर सेटल किया जाएगा, ऐसा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो मिनिस्टर ने यहाँ पे सारी चीज़ें बोली हैं। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि जब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा ये national gallery of modern art क्या है, तब तक आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा, क्योंकि इसी को वापस से रिनोवेट करने की बात करी गई है और इसी लाइन को दस बार दोहरा दिया गया है। होता क्या है, हर एक आर्टिकल आप लोग देख पाओगे जो ये हेडिंग है कहीं ना कहीं इसी को यहाँ पर चार पाँच बार तो दोहरा ही दिया जाता है आर्टिकल के अंदर। तो वही सिनेरियो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। बट हम लोग बात करते हैं national gallery of modern art की, कुछ हटकर हम लोग यहाँ पर डेली बेसिस पर कवर करते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं वो सब मैं आपको यहाँ पे नोट्स की फॉर्म में देने की कोशिश करता हूँ। तो ये जो एनजीएम है ये जीएस पेपर वन कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। फुल फॉर्म आपको मालूम चली गई है, national gallery of modern art. इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1954 में, आपको ध्यान रखना है, जयपुर हाउस में, न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे क्या है, ये रन करता है कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में, पहली चीज़ जो कि आपसे पूछी जा सकती है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर भारत सरकार के अंडर ये रन करता है। देन उसके बाद इस एनजीएमए की दो ब्रांचेस आपको देखने को मिलेंगे, एक मुंबई में है और दूसरा आपको बेंगलुरु के अंदर ये ब्रांचेस देखने को मिलेगा। उसके बाद इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, अभी आपको यही पता होना ही चाहिए। जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो यह है कि जो भी हमारे मॉडर्न आर्ट्स हैं, मॉडर्न आर्ट्स मतलब कि 1850 से लेकर अभी तक के भी जितने भी हमारे एकदम हिस्ट्री से रिलेटेड या फिर प्रेजेंट से रिलेटेड जितने भी मॉडर्न आर्ट्स हैं उनको प्रोटेक्शन देना, ठीक है, उनको एक्वायर करके रखना। तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें करी जाती हैं इस मॉडर्न गैलरी आर्ट के अंदर। तो इसी को वापस से रिनोवेट करने की चर्चा हो रही है। ओके, देन उसके बाद बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात हो रही है इंडिया ने लगभग साइन किया है 26 पैक्ट, ताकि हम लोग ये जो ड्रग का आज के टाइम पर इलिसिट ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है, ड्रग्स इधर से उधर देखने को मिलता है, इस चीज़ को हम लोग रोक सकें। तो उसी वजह से 26 पैक्ट को इंडिया ने साइन किया है और एक तरीके से ये सारे बायलैटरल पैक्ट हैं। आप देख पाओगे 15 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करे गए हैं, दो एग्रीमेंट साइन करे गए हैं ऑन सिक्योरिटी कोऑपरेशन, ताकि ये जो ड्रग्स का काफ़ी बुरी तरीके से अवैध तरीके से ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है उस चीज़ों को रोका जा सके, क्योंकि आज के टाइम पर ये ड्रग्स कंजम्पशन काफ़ी बढ़ चुका है, इनफैक्ट लॉकडाउन के अंदर भी बढ़ चुका है। तो इन चीज़ों को रोकना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है इन्होंने कोऑर्डिनेट किया बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, और कोऑर्डिनेशन करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करी आपस में ही।
और यहाँ पे कोशिश यही रहने वाली है जो ये ड्रग ट्रैफिकिंग है उसको पूरी तरह से रोका जा सके। अब इस ड्रग ट्रैफिकिंग के अंदर बहुत सारे और भी कंट्रीज़ आती हैं, जैसे कि पूरा का पूरा सार्क आ जाता है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो SAARC drug offence monitoring desk आ जाएगा। देन उसके बाद Brazil, India, China, South Africa, Colombo Colombo plan आ जाएगा। देन उसके बाद आप कह सकते हो कि association of South East Asian nation, ये सभी लोग यहाँ पर आप देख पाओगे इस इलिसिटेड ड्रग ट्रैफिकिंग को लेकर वर्क करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। आसियान के जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं उन्होंने भी यहाँ पे ड्रग मैटर्स के ऊपर काफ़ी सारी बातें बोली हैं। देन उसके बाद जो बिम्स्टेक है वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सभी लोग क्या कर रहे हैं, आपस में कॉपरेट कर रहे हैं। कॉपरेट कर रहे हैं किस फंक्शन पे, एक तरीके से ये जो नारकोटिक्स है, इस एक तरीके से ये जो आप कह सकते हो ड्रग्स है, सॉरी ड्रग्स ट्रैफिकिंग देखने को मिलता है, इसको रोकने के लिए एक शार्प विजिल होने वाला है। एक तरीके से पूरी की पूरी निगरानी रखी जाएगी, इफेक्टिव सर्वेलेंस होगा, पब्लिक कोऑपरेशन होने वाला है। तो यहाँ पर पूरी इस प्रकार से चीज़ें चलाई जाने वाली है जो कि एक तरीके से यहाँ पर इस ड्रग ट्रैफिकिंग को रोकेगा। और ये जो कोऑर्डिनेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। ये कोऑर्डिनेशन होगा बहुत सारे सेंट्रल और स्टेट एजेंसीज़ के बीच में, ठीक है। और आप कह सकते हो कि जो नारकोटिक कोऑर्डिनेशन सेंटर है बेसिकली इसको सेटअप कर लिया गया था 2016 में, ठीक है। अभी फिलहाल यहाँ पर यह और बेहतरीन तरीके से वर्क करने वाला है। इस सिस्टम को वापस से रिस्ट्रक्चर किया गया था। नाउ आज के टाइम पर यह बेटर कोऑर्डिनेशन की तरह वर्क करता है कि यहाँ पर एक कोऑर्डिनेशन मेंटेन करा जा सके। अब यहाँ पर काम यही है, देखो मेन मकसद यही है सिर्फ और सिर्फ जो भी ड्रग ट्रैफिकिंग है उसको रोकना। और जो आप कह सकते हो ड्रग ट्रैफिकिंग को, ड्रग को सीज करने के लिए हमने एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी बना रखा है, एक तरीके से उसको डिजिटाइज करने के लिए। तो जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स उन्होंने ई ई पोर्टल लॉन्च किया था जिसका नाम है सिम्स। आपको ध्यान रखना है ई पोर्टल है वो सिम्स है। सिम्स का इसकी फुल फॉर्म है सीजर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। 2019 के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। यहाँ पर कुछ हमारे पास चीज़ें हैं जिसके बेसिस पर हम काम कर रहे हैं। उसी के साथ आपको मालूम होगा जो हमारे पास narcotics drugs and psychotropic substances act है, ये भी एक तरीके से वर्क करता हुआ नजर आता है। यानी कि हम लोग जो है ये जो ड्रग्स है, ड्रग्स को कंजम्पशन वगैरह, ड्रग्स की ट्रैफिकिंग वगैरह इस एक्ट के माध्यम से रोकते हुए नजर आते हैं। ओके, नाउ ध्यान रखना है जो मैंने अभी वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस बताई हैं, इन सारे वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ ये कोऑर्डिनेशन वगैरह भी देखने को मिल रहा है। देन उसके बाद बढ़ते हैं आगे, तो यहाँ पे आपको सारे के सारे आर्टिकल पॉलिटिक्स से रिलेटेड देखने को मिलेंगे। कुछ भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं है, जहाँ पे इंपॉर्टेंट होगा डेफिनेटली मैं बताऊंगा। ये आर्टिकल बेसिकली बात करता है कि देखो जो है सुप्रीम कोर्ट को एक स्टेप उठाना चाहिए इस पेगासस को लेकर। ममता बनर्जी का कहना यह है कि सारे ओपोजिशन पार्टीज़ को इकट्ठा हो जाना चाहिए और यूनाइटेड में आके एक तरीके से यहाँ पर इकट्ठा होने के बाद जो बीजेपी है उसके अगेंस्ट में खड़ा होना चाहिए और यहाँ पर इसमें कोई भी देरी ना हो, जल्द से जल्द ये काम किया जाए। तो ये सिनेरियो आपको देखने को मिलेगा। सारे पॉलिटिक्स रिलेटेड आर्टिकल हैं, ठीक है। किसी किसी ने क्या क्या स्टेटमेंट दे रखे हैं वही चीज़ें बताई गई हैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों पर। तो यहाँ पे आता है पेज नंबर टेन के ऊपर एक आर्टिकल जहाँ पे चर्चा हो रही है सीबीएसई ने अलाउ कर दिया स्कूल्स को कि आप लोग फाइनलाइज करो रिजल्ट्स लगभग 25 जुलाई तक। जब तक आप रिजल्ट्स को फाइनलाइज नहीं करोगे तब तक यहाँ पर रिजल्ट्स कंडक्ट कैसे हो पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया है कि एक लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है।
और अभी आपको मालूम होगा बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जिन्होंने अपने रिजल्ट्स भेजे भी नहीं है, क्योंकि अभी क्या हो रहा है, जो पूरा का पूरा इंटरनल असेसमेंट है उसके बेसिस पर क्लास ट्वेल्थ वालों को यहाँ पर नंबर दिए जा रहे हैं, ठीक है। आपको मालूम ही होगा क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम जो है वो पोस्टपोन हो चुके हैं, उसी के रिगार्डिंग छोटा सा आर्टिकल है, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अब आते हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। कल हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी थी रिलेटेड टू ऑक्सीजन से, अब आज भी हम लोग बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे आर्टिकल बोलता है recalling the days of oxygen langar. देखो जब ये ऑक्सीजन क्राइसिस चल रहा था, ठीक है, डेफिनेटली यहाँ पे चल रहा था ऑक्सीजन क्राइसिस, ऑक्सीजन की कमी डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिली थी। लेकिन गवर्नमेंट क्लेम ये करती है कि देखो ऑक्सीजन की कमी नहीं हुई है, कोविड किसी भी कोविड पेशेंट की ऑक्सीजन की कमी की वजह से डेथ नहीं हुई है। लेकिन ये बोला जा रहा है देखो उस टाइम पर गुरुद्वारा के अंदर ऑक्सीजन लंगर चल रहा था, मतलब ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई जा रही थी बहुत सारे लोगों को। ये क्यों प्रोवाइड करवाई जा रही थी? यानी बहुत सारे लोग जो है गुरुद्वारे के अंदर आ रहे थे ऑक्सीजन लेने के लिए, ऐसा क्यों कि है ना, ऐसा क्यों हो रहा था? क्योंकि बहुत ज़्यादा रश चल रहा था उस समय, हॉस्पिटल्स वगैरह के अंदर भी जगह वगैरह नहीं थी। ऐसी चीज़ें यहाँ पे बोली जाती हैं। ऑफिशियल का रिकॉर्ड्स यहाँ पर ये बताता है कि देखो यहाँ पर ये प्रूव होता है ऑक्सीजन क्राइसिस काफ़ी खतरनाक था, सेकेंड वेव के टाइम पर बहुत खतरनाक ऑक्सीजन क्राइसिस चला है, ऑक्सीजन की कमी काफ़ी ज़्यादा थी, ठीक है। उसी की वजह से क्या हुआ है कि जो श्री गुरु सिंह सभा गुरुद्वारा है, ठीक है, जो कि आपको देखने को मिलेगा इंदिरापुरम के अंदर, गाज़ियाबाद के आसपास है, तो वहाँ पे ऑक्सीजन लंगर चलाया गया था, मतलब कि आप कह सकते हो कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई गई थी। ये आप लोग देख सकते हो ये जो पाइपलाइन है बाहर, ये बेसिकली यहाँ पर उसी चीज़ का यहाँ पे पाइपलाइन भी चलाया गया था और बहुत सारे लोगों को यहाँ पे ऑक्सीजन प्रोवाइड भी करवाई गई थी, क्योंकि ट्रैफिक वगैरह बहुत था, तो बहुत सारे लोग, बहुत सारे हॉस्पिटल के अंदर रश भी था, तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर रास्ते में जाते जाते, हॉस्पिटल जाते जाते भी यहाँ से ऑक्सीजन लिया है। तो ऐसा क्यों सिनेरियो देखने को मिला? क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की क्राइसिस चल रहा था, ऑक्सीजन की कमी थी, उसी वजह से तो यहाँ पर ये देखने को मिला था। गवर्नमेंट यहाँ पर ये कह रही है कि हाँ भाई किसी की डेथ नहीं हुई ऑक्सीजन की शॉर्टेज की वजह से, लेकिन ये पूरा का पूरा डेटा गलत है और बहुत सारा सिनेरियो मतलब यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है। कल मैंने भी यहाँ पर ये जैसे ही बताया था कि हाँ गवर्नमेंट का ये कहना है, तो मेरे पास इंस्टाग्राम पे भी बहुत सारे मैसेज आए थे कि ऐसा नहीं है, हमारे घर में इन पर्टिकुलर व्यक्ति की डेथ हुई है इस ऑक्सीजन की कमी की वजह से, तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। ओके, नाउ क्वेश्चन ये है, अब हम लोग को इस आर्टिकल को अपने एग्जाम से भी, से भी रिलेट करना ही होगा। अब एग्जाम से रिलेट कैसे करेंगे? बिल्कुल होगा और बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया, अगर ये जब ये ऑक्सीजन क्राइसिस चल रहा था, एक सीवर कंडीशन चल रही थी, तो उसी समय पर बहुत सारे जब हम आर्टिकल्स कवर कर रहे थे तो वेरियस जो आई ए एस इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे कि विजन आई ए एस हो गया, इनसाइट आई ए एस हो गया, दृष्टि आई ए एस हो गया, तो इन सभी लोगों ने ऑक्सीजन क्राइसिस के बारे में चीज़ें कवर करी थी। तो मैं आपको उसी चीज़ के बारे में बताऊँगा। ऑक्सीजन क्राइसिस ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जीएस पेपर थ्री में आपको बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, जीएस पेपर टू में टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि जो ये लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन था इसकी कमी देखने को मिली थी इस कोविड नाइन्टीन में। देखो इन्होंने भी इसी के रिगार्डिंग हेडिंग दी है। क्वेश्चन ये आता है, ये जो लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन होता है ये क्या होता है?
और इसको कैसे बनाया जाता है। तो मैं आपको समझाता हूँ ये लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन कैसे बनाया जाता है। Then उसके बाद हम लोग समझेंगे ये क्राइसिस एग्जैक्टली क्यों हुआ है, ठीक है, मतलब क्यों यहाँ पर ये ऑक्सीजन की कमी देखने को मिली है। तो ये आपको ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहले तो हम लोग ये समझेंगे ऑक्सीजन को बनाया कैसे जाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जो ये हवा होती है एयर, ठीक है, उसके अंदर आपको बहुत सारे कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि नाइट्रोजन होता है, ठीक है, नाइट्रोजन कितना होता है, लगभग आप कह सकते हो 78.8% तक नाइट्रोजन देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पर ऑक्सीजन होता है, आर्गन होता है और बहुत सारी अदर गैसेस होती हैं, ठीक है। ऑक्सीजन कितना होता है, 20.95% होता है। मतलब एयर के अंदर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। जो भी आप सांस ले रहे हो, सांस में जब ले रहे हो तो उसके अंदर ऑक्सीजन के साथ साथ क्या है, नाइट्रोजन वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है। क्वेश्चन ये है, अब इसको बनाते कैसे हैं? देखो बनाया ऐसे जाता है क्योंकि ऑक्सीजन कैसे निकाली जाएगी, ऑब्वियसली बात है हवा में से ही इस ऑक्सीजन को निकाला जाएगा, वही ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई जाती है। तो हवा को बेहद ठंडा करके ऑक्सीजन को हम लोग अलग करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। देखो ये मशीन है, इसके अंदर हवा को एंटर किया जाएगा, हवा को डाला जाएगा। अब यहाँ पे जब इसको हवा, इसके अंदर हवा डाली जाएगी तो हवा के अंदर सारी चीज़ें हैं, नाइट्रोजन भी है, आर्गन भी है, अदर गैसेस भी हैं, ऑक्सीजन भी है। हमें ऑक्सीजन को अलग करना होगा, तो ऑक्सीजन को अलग करने की प्रक्रिया यह है कि यहाँ पे हवा को डालने के बाद हवा को ठंडा किया जाएगा और बहुत ज़्यादा ठंडा किया जाएगा। आप देख सकते हो ठंडा करना जैसे हम शुरू करेंगे, जैसे हम लोग ठंडा करते करते minus zero minus one zero eight degree पर पहुँचेंगे, एक सौ आठ डिग्री पर पहुँचेंगे, तो क्या होगा, इस हवा के अंदर जीनॉन भी है, ठीक है। क्या होगा, जीनॉन जो है पानी बनकर, लिक्विड बनकर निकल जाएगी बाहर, ठीक है। उसके बाद हम लोग को चाहिए ऑक्सीजन, हम लोग इसको और ठंडा करेंगे, ठीक है, और ठंडा करेंगे तो हमें चाहिए क्रिप्ट, सॉरी ऑक्सीजन चाहिए। तो ठंडा करते करते जैसे हम लोग माइनस वन फिफ्टी थ्री डिग्री पर पहुंचेंगे तो इसमें से क्रिप्टॉन भी निकल जाएगा। देन उसके बाद हमें ऑक्सीजन चाहिए, हम इसे और ठंडा करेंगे, ठंडा करेंगे, ठंडा करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग पहुंचेंगे माइनस वन एटी थ्री डिग्री के आसपास। जैसे हम लोग माइनस वन एटी थ्री डिग्री के आसपास पहुंचेंगे, इसमें से ऑक्सीजन भी लिक्विड की फॉर्म में निकल जाएगा। अब, अब हमें चाहिए क्या, ऑक्सीजन चाहिए। ऑक्सीजन लिक्विड की फॉर्म में निकला है, हमने उसको कलेक्ट कर लिया। कलेक्ट करने के बाद हमने उसको टैंकर में डाल दिया। टैंकर में डालने के बाद जो है हॉस्पिटल्स में पहुंचा दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे ऑक्सीजन को क्रिएट किया जाता है। टैंकर्स वो ये वाले हैं, ये बहुत अलग हैं, ऐसा नहीं है कि किसी भी टैंकर के अंदर डाल दोगे। इसके अंदर मशीन है जो कि हम लोग आप कह सकते हो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी जिसको बोला जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन को जैसे ही वो हवा के कॉन्टैक्ट में आएगी वो वापस से गैस बन जाएगी। तो उसको लिक्विड फॉर्म में मेंटेन करने के लिए यहाँ पर इसके अंदर जो टैंकर है इसके अंदर क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी होती है, जिससे कि जो उसी टेम्परेचर मेंटेन करके ऑक्सीजन को लिक्विड फॉर्म में रखा जा सकता है। फिर क्या होगा, ये हॉस्पिटल्स में पहुंचाई जाएगी। हॉस्पिटल्स में पहुंचाने के बाद कुछ इस प्रकार से सिलेंडर के अंदर ये भर दी जाती है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ओके। इस प्रकार से ऑक्सीजन बन जाती है। क्वेश्चन ये है, चलो ऑक्सीजन बनाना आ गया। देन उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि क्राइसिस क्यों देखने को मिला। यहाँ पर क्राइसिस के पीछे के मेन रीजंस है। सबसे पहला, ये जो प्रोडक्शन प्लांट है ये काफ़ी दूरी पर देखने को मिले, ठीक है, उस वजह से यहाँ पर क्राइसिस हुआ। देन उसके बाद आप कह सकते हो जो टैंकर्स वगैरह थे ये काफ़ी लिमिटेड थे, टैंकर्स बहुत कम थे, क्योंकि ये टैंकर्स बहुत महंगे होते हैं, बहुत टाइम लगता है इनको बनाने में और बहुत कम ही होते हैं ये, तो यहाँ पे लिमिटेड थे, इसकी वजह से भी ऑक्सीजन क्राइसिस हुआ है। देन उसके बाद क्या है, देखो कंपनीज ने यहाँ पर क्रायोजेनिक टैंकर्स को खरीदा ही नहीं है, जो टैंकर्स इनको खरीदा नहीं है, क्यों? क्योंकि ये बहुत एक्सपेंसिव है। एक्सपेंसिव होने के साथ साथ यहाँ पर कुछ टाइम तक इस्तेमाल होगा, कोविड खत्म होगा तो फिर इनका क्या इस्तेमाल होगा, कोई इस्तेमाल नहीं होगा।
देन उसके बाद यहाँ पर और क्या प्रॉब्लम देखने को मिली है, लीकेज की प्रॉब्लम देखने को मिली है। कहीं कहीं पर लीकेज भी हुआ था ऑक्सीजन का, उसकी वजह से भी ऑक्सीजन की कमी देखने को मिली थी। उसके बाद आज के टाइम पर आप देख पाओगे ब्लैक मार्केटिंग देखने को मिल जाती है ऑक्सीजन सिलेंडर की, और ये काफ़ी ज़्यादा हुई थी ब्लैक मार्केटिंग, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर आप कह सकते हो ऑक्सीजन की कमी हुई थी। ये आप लोगों को चीज़ें मैंशन कर देनी है। देन उसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है जो सेंटर है उन्होंने यहाँ पे चेंजेस करे, सेंटर ने अमेंड किया है policy on suspended family pension को। मतलब यहाँ पर क्या है, देखो जो आपको फैमिली पेंशन मिलती है, मान लो कोई पर्टिकुलर व्यक्ति था जिसको पेंशन मिल रही थी, अब उसकी डेथ हो गई है तो क्या होगा, उनके स्पाउस को यहाँ पर कोई भी उनकी वाइफ है या फिर कोई भी आप कह सकते हो कि हस्बैंड है तो उनको डेथ मिलती है, सॉरी उनको यहाँ पे पेंशन मिलती है। तो अब क्या है कि इस पेंशन के अंदर जो है क्या है चेंजेस कर दिए गए। तो यूनियन गवर्नमेंट ने जो है अमेंडमेंट किया है इसके अंदर, आप कह सकते हो लगभग ये सालों पुरानी ओल्ड पॉलिसी है पेंशन की, इसके अंदर बदलाव ये करे गए कि कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, ठीक है, कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, ठीक है, आप कह सकते हो किसी की भी डेथ हो जाती है तो उसके स्पाउस को जो है, किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय की डेथ हो गई उसके स्पाउस को, यानी कि उसके कोई भी हो सकता है जिसकी डेथ हो, चाहे वो हस्बैंड हो चाहे वो वाइफ हो, ठीक है, तो उसके यहाँ पर उसके जो भी जीवन साथी है उसको यहाँ पर ये पेंशन मिलती है, आपको मालूम होगा। इसमें क्या हो रहा है कि पेंशन यहाँ पर तब नहीं मिलेगी, कब, जब ही या फिर she charged with murdering the employee, यानी कि आप कह सकते हो कि अगर आप कह सकते हो जो फैमिली मेंबर है जिसको यहाँ पे पेंशन मिलनी है, अगर उसके पास उसके ऊपर मर्डर के चार्जेस हैं तो उसको ये पेंशन नहीं मिलेगी। तो आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हो, ये एक बदलाव है। नाउ इस न्यू रूल के अंडर जो बहुत सारे एलिजिबल मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे, वो सब एंटाइटल होंगे। आप कह सकते हो कि जो इस न्यू रूल के अंदर क्या होने वाला है, बहुत सारे अदर एलिजिबल मेंबर्स होने वाले हैं इस फैमिली के, वो सब एंटाइटल होंगे, वो सब इस फैमिली पेंशन को रिसीव कर पाएंगे। लेकिन कब रिसीव कर पाएंगे, जब क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स जो है उनके ऊपर से हट पाएगी, ठीक है। पहले क्या हो रहा था, यहाँ पे ये पेंशन नहीं मिल रही थी, लेकिन अब पेंशन उन लोगों को मिल जाएगी। लेकिन क्या है, रिक्वायरमेंट ये है कि उनके ऊपर जो भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स चल रही है उसको हटनी चाहिए, जो भी उन्होंने क्राइम किया है, जैसे ही क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हट जाती हैं उसके बाद वापस से पेंशन मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये एक छोटा सा अमेंडमेंट है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये चीज़ हमारे पास ऑलरेडी पहले से देखने को मिलेंगी, जो कि हमारे पास central civil service pension rules 1972 हैं। इसके अंदर आपको ये चीज़ें बहुत पहले से देखने को मिलेंगी कि अगर कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसके ऊपर ये चार्जेस देखने को मिल जाएंगे मर्डरिंग के, तो उसको यहाँ पे ये पेंशन नहीं मिलेगी। लेकिन यह है कि अब ये है कि अब यहाँ पर अगर जैसे ही चार्जेस हट जाते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स खत्म हो जाती हैं, तो उसके बाद यहाँ पर ये पेंशन प्रोवाइड करवाई दी जाएगी। ऐसी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर एक छोटा सा ये बोला जा रहा है बदलाव। देन उसके बाद बात करेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की। यहाँ पे चर्चा हो रही है जो मेघालय है, ठीक है, मेघालय की कांग्रेस है, ये आज के टाइम पर असम बिल को काउंटर कर रहे हैं। अभी आपको मालूम होगा हमने डिस्कशन भी किया था, असम जो है एक तरीके से अपना कैटल प्रोटेक्शन बिल लेकर आया है और वहाँ पे बीफ वगैरह को बैन किया जा रहा है।
एक तरीके से जैसे खासकर आप कह सकते हो कि कोई मंदिर है, मंदिर के पाँच किलोमीटर के रेडियस के आसपास कोई भी यहाँ पर सेल या परचेज नहीं होगा बीफ का, ठीक है। मतलब पूरी तरह से बैन नहीं किया गया है, बट यहाँ पर सेल परचेज नहीं होगा बीफ का। साथ ही साथ स्टेट के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो इसी स्टेट के अंदर बीफ का ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा, किसी पर्टिकुलर स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर लाई गई थी इस बिल के अंदर। अभी यहाँ पर इस बिल को एक्ट बनने में काफ़ी टाइम लगने वाला है। देन उसके बाद इसी चीज़ के रिगार्डिंग जो कांग्रेस है मेघालय के अंदर वो इस चीज़ को अपोज करती है। जो ये मेघालय की कांग्रेस है ये बोलती है कि देखो हम लोगों को जो है ना एक तरीके से इन चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो बीफ है वो, वो हाई प्रोटीन रेड मीट आपको देखने को मिलेगा और हमारे पास राइट है कि हम लोग इस हाई प्रोटीन रेड मीट को ले सकें। और बीफ बेसिकली एक डाइट पार्ट है Christian majority north eastern states के लोगों का, और आप लोग इन इनके जो डाइट है या फिर इनके राइट्स है इनको आप लोग वॉयलेट नहीं कर सकते। ऐसा यहाँ पे एक तरीके से आसाम के बिल को अपोज किया जा रहा है। साथ ही साथ ये बोला जा रहा है देखो आपको करना क्या पड़ेगा, सभी रिलीजन्स को रेस्पेक्ट करो, ऐसी चीज़ें यहाँ पर सही नहीं लगती हैं, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो एक तरीके से आसाम बिल को काउंटर करते हुए ये नजर आएंगे। देन उसके बाद आपको ये पेज नंबर 11 और 12 देखने को मिलेगा। ये पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, इनको आप लोग छोड़ सकते हो, कुछ भी हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है। देन उसके बाद आएंगे पेज नंबर 13 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, और देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल है जहाँ पे चर्चा हो रही है यूनाइटेड किंगडम, यानी कि जो यूनाइटेड किंगडम है यूके, वो ये चाहता है कि एक नई ट्रेड डील हो जाए नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ। नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ बहुत ज़्यादा विवाद क्रिएट हो गए थे, आपको मालूम होगा। नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ आज के टाइम पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि पोस्ट ब्रेग्जिट के बाद बहुत ज़्यादा वॉयलेंस वगैरह क्रिएट हुए। तो यहाँ पे पोस्ट ब्रेग्जिट के बाद चाहते ये हैं कि यूके जो है वापस से अपनी जो नई ट्रेड डील है वो यहाँ पर पूरी की पूरी रखे, चाहता है कि नई तरीके से व्यापार हो नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में, साथ ही साथ यूके के बीच में। अभी ये नॉर्दर्न आयरलैंड यूके कहाँ पर है मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, तब आप लोगों को चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और ब्रेग्जिट के बारे में बता देता हूँ। पहले तो आप लोग ये देखो, ये तो यूरोपियन यूनियन है जहाँ पे आपको पूरे 27 कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी। पहले 28 हुआ करती थी, नाउ अब यहाँ से जो यूके है वो निकल चुका है, उसी को हमने बोला है ब्रेग्जिट। ब्रेग्जिट का मतलब क्या है, यूके का यूरोपियन यूनियन से एग्जिट होना, that is called Brexit. Now यहाँ पे बात करते हैं यूके एग्जैक्टली कौन सा वाला एरिया है, तो आपको यहाँ पर पहले मैं आपको पूरे मैप में दिखा दूँ। तो पूरे मैप में आपको एक सेकेंड, हाँ एक सेकेंड, यहाँ पर आप देख पाओगे पूरे मैप में आपको ये वाला एरिया आपको यूके का देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एग्जैक्टली क्या क्या है, तो यूनाइटेड किंगडम में स्कॉटलैंड आता है, इंग्लैंड आता है, वेल्स आता है और नॉर्दर्न आयरलैंड आता है। जो ये रेड वाली स्ट्रिप है ये यूके बोला, यूके कहलाती है। और एक तरीके से आपने ग्रेट ब्रिटेन का नाम सुना होगा। ग्रेट ब्रिटेन कौन सा एरिया कहलाता है, वो है स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। ये, ये तीन मिलकर ग्रेट ब्रिटेन बनाते हैं। इसके अंदर नॉर्दर्न आयरलैंड को ऐड करते हैं तो हम लोग यूनाइटेड किंगडम बनाता है। और आप कह सकते हो कि ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड को मिला दें तो ये पूरा का पूरा आयरलैंड बन जाता है। लेकिन इसका जो नॉर्दर्न आयरलैंड है वो आपको यूके के अंदर देखने को मिलेगा, वो यूके के अंदर काउंट होता है। तो अभी क्या हो रहा था, पोस्ट ब्रेग्जिट के बाद नॉर्दर्न आयरलैंड को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही थी, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी डिस्प्यूट हुआ, काफ़ी आप कह सकते हो वॉयलेंस क्रिएट हुआ।
क्वेश्चन ये है कि अब यहाँ पर वापस से ट्रेड, वापस से जो व्यापार है उसको रिवाइव करने की बात करी गई कि वापस से व्यापार होगा यूके के बीच में, जो यहाँ पर आप कह सकते हो ये वाला एरिया, साथ ही साथ आप कह सकते हो नॉर्दर्न आयरलैंड, इन दोनों के बीच में वापस से जो है ये आप कह सकते हो कि जो व्यापार करने की चर्चा हो रही है, वापस से यहाँ पे यूके चाहता है कि एक नई ट्रेड डील हो जानी चाहिए और जो व्यापार है जैसे पहले चलता था वैसा चलना चाहिए यहाँ पर। ओके, देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे चर्चा करता है क्लाइमेट कोऑपरेशन को लेकर। तो क्लाइमेट कोऑपरेशन आप कह सकते हो डिपेंड करते हैं ऑन ओवरऑल टाइज के ऊपर, ऐसा यहाँ पे चाइना बोलता है यूनाइटेड स्टेट्स से। आज के टाइम पर देखो एमिशंस को रिड्यूस करने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स लगा रहा है बीजिंग भी, बहुत सारे एफर्ट्स लगा रहा है यूएसए भी, और लगाने पड़ेंगे क्योंकि हमने 2030 तक का टारगेट रख रखा है कि हम लोग को नेट जीरो एमिशन करना है और बहुत सारी कंट्रीज जो है नेट जीरो तक पहुंचेंगी, मतलब कार्बन एमिशन को हमें कम से कम करना है एकदम, ठीक है। ये टारगेट हमारा 2030 तक देखने को मिलेगा। चाइना बोल चुका है हम लोग 2040 तक जो है अपना ये नेट एमिशन करेंगे, जीरो करने वाले हैं, एक तरीके से आप कह सकते हो कि जीरो एमिशन करेंगे, यानी जो पोल्यूशन है कम से कम करेंगे। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। अभी फिलहाल इसमें कुछ भी आपको इतना इंपॉर्टेंट देखने को नहीं मिलेगा जो कि हमारे एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो। देन उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल है यहाँ पर, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है बट मैं आपको बता देता हूँ खबर क्या है कि चाइना में लगभग 25 लोगों की जान जा चुकी है। क्यों? क्योंकि एक डैम हो चुका है डैमेज। सेंट्रल चाइना के अंदर एक बांध जो है बुरी तरह से डैमेज हुआ, उसी की वजह से काफ़ी सारे लोगों की जान गई है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। लगभग 25 लोगों को रिपोर्ट किया गया है उनकी जान गई है और लगभग 10,000 लोगों को वहाँ से हटाया गया है उस वाले जगह से, क्योंकि वहाँ पर बाढ़ वगैरह आ चुकी है। जो डैम है ऑब्वियस सी बात है डैम का डैमेज होना एक बहुत बड़ा खतरा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। देन उसके बाद आज के टाइम पर बोला ही जा रहा है रशिया जो है मिलिट्री इक्विपमेंट सप्लाई कर रहा है म्यांमार को, ठीक है। म्यांमार को रशिया जो है मिलिट्री इक्विपमेंट्स दे रहा है और आज के टाइम पर आपको मालूम होगा म्यांमार के अंदर क्या सिनेरियो है। म्यांमार के अंदर एक फरवरी को मिलिट्री कू आया था, तख्ता पलट हुआ था। उसके बाद आप कह सकते हो वहाँ से वहाँ पर आज तक दिक्कतें देखने को मिली है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। लोगों का कहना यह है कि यहाँ पर उन्हें वापस से डेमोक्रेसी चाहिए, लोगों को सरकार चाहिए वहाँ की, ना कि मिलिट्री गवर्नमेंट चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या है, रशिया आज के टाइम पर उस चीज़ को सपोर्ट करेगा। रशिया आज के टाइम पर आप कह सकते हो यहाँ पर मिलिट्री इक्विपमेंट्स जो है वहाँ पे सेंड करता हुआ नजर आ रहा है और इसी की वजह से जो भी राइट एक्टिविस्ट हैं, जो भी यहाँ पर राइट एक्टिविस्ट का कहना यह है कि एक तरीके से जो भी ये मॉस्को है, मॉस्को को एक्यूज़ किया जा रहा है, यानी रशिया को एक्यूज़ किया जा रहा है कि रशिया जो है यहाँ पर एक तरीके से सपोर्ट कर रहा है इन सारी चीज़ों को, जबकि बहुत सारी कंट्रीज़ जो है अपोज कर रही हैं। बहुत सारी कंट्रीज़ का कहना यह है कि ऐसा मिलिट्री रूल होना नहीं चाहिए, लेकिन रशिया यहाँ पर आपको इक्विपमेंट्स वगैरह सेंड करता हुआ नजर आएगा। देन उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल है यूनेस्को स्ट्रिप। आप कह सकते हो यूनेस्को ने जो लिवरपूल है बेसिकली इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट से हटा दिया है। अब यहाँ पे क्या है, देखो ये जो इंग्लिश, ये जो लिवरपूल है ना बेसिकली एक इंग्लिश सिटी आपको देखने को मिलेगी, इसको UNESCO list of world heritage site से हटा दिया गया है। उसके बारे में यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल है। लिवरपूल को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला कब किया गया था, ये इंपॉर्टेंट है, 2004 में इसको डाला गया था।
ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और उसी के साथ यहाँ पर अब क्या है कि इसको हटाने की बात करी गई है, फिलहाल और ज़्यादा कुछ नहीं है। पेज नंबर बिजनेस पर आपको कुछ नहीं इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा। बेसिकली एक इंटरव्यू है, इंटरव्यू आप लोग यहाँ पर ये पढ़ सकते हो, बाकी यहाँ पर कुछ भी आपको इतना इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा नहीं। चलते हैं एडिटोरियल सेक्शन पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो यहाँ पर आप लोग ये वाला आर्टिकल देख पा रहे होंगे, ये वाला एडिटोरियल अगेन बात करता है जो ये भी एक तरीके से ऑक्सीजन की कमी हुई है और सरकार यहाँ पे क्या कह रही है, ऑक्सीजन की कमी नहीं हुई है। बहुत सारे अपोजिशन जो ये लोग हैं वो अपोज कर रहे हैं इस चीज़ को, लोगों का कहना ये है ऑक्सीजन की कमी हुई है। ठीक है, अभी मैंने आपको समझा दिया पूरा का पूरा ऑक्सीजन क्राइसिस क्या है एग्जैक्टली, कैसे ऑक्सीजन बनती है, ये क्राइसिस क्या हुआ है, इसके पीछे के रीजंस क्या हैं, ये सब मैंने आपको एग्जैक्टली बता दिया है। तो एक तरीके से हमने एडिटोरियल के लेवल के ऊपर की बात करी थी उस आर्टिकल में, हमने सारी अच्छे से हम लोग चीज़ें समझ ली थी जो कि हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो यहाँ पे आप लोगों को इस आर्टिकल में आप ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप लोग स्किप कर देना, ठीक है, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी काफ़ी हद तक इससे एडवांस लेवल पर बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे एक आर्टिकल है जिसमें बोला जा रहा है, अभी आपको मालूम होगा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड एक पैकेज को अनाउंस किया गया था और वो पैकेज काफ़ी भारी भरकम था, लेकिन ये बोला जा रहा है उस पैकेज का अच्छे से इस्तेमाल तभी होगा जब हम लोग कुछ एक प्रायोरिटी वाले स्टेप्स ले सकेंगे, और वो प्रायोरिटी वाले स्टेप्स क्या-क्या हमें लेने चाहिए वो यहाँ पर बताए गए हैं ऑथर के द्वारा। तो हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। तो अभी यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे कि देखो अभी क्या हो रहा है ना, आज के टाइम पर जो हेल्थ सर्विसेज है इसको कंपेयर किया गया है पहले वाली सर्विस से। अगर हम नाइनटीन एटीज़ की बात करें, नाइनटीन एटीज़ के आसपास लगभग आप कह सकते हो कि 40 साल और भी ज़्यादा, 40 साल से भी ज़्यादा पुरानी हमारी जो हेल्थ सर्विस थी वो कैसी थी, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। वहाँ पर जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ थी ना वो काफ़ी ज़्यादा थी। Number of government health care facilities बहुत ज़्यादा थी कंट्री भर में, नई नई कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग्स थी, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें थी, ठीक है, मेडिकल इक्विपमेंट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। ये मैं 40 साल से पहले की बात कर रहा हूँ, जो कि हमारा मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर था वो कैसा था, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर था वो कैसा था। और यहाँ पे आप देख पाओगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि उस समय क्या हो रहा था कि जो हेल्थ स्टाफ है वो वहाँ पे आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे नहीं। फिलहाल यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप हो रहा था। अब ऑब्वियसली बात है उस, उस टाइम पे ज़्यादा स्टाफ वगैरह था नहीं हेल्थ से रिलेटेड। नाउ यहाँ पे आज के टाइम पर देख पाओगे जो फैसिलिटीज़ हैं एक तरीके से यहाँ पर एग्जैक्टली क्या हो रहा है, जितनी भी हेल्थ फैसिलिटीज़ उनको कहीं ना कहीं से असिस्टेंस मिल जाता है, कहीं ना कहीं से डोनेशन मिलता है। इंटरनेशनल डोनर्स यहाँ पर आप कह सकते हो कि अब मतलब इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत सारे डोनेशन वगैरह इन लोगों को मिल जाता है। लेकिन अगर हम लोग बात करें एक तरीके से कि जो नंबर ऑफ़ पेशेंट्स हैं जो आज के टाइम पर इन फैसिलिटीज़ को अटेंड कर रहे हैं एक तरीके से, वो यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी हद तक लो है और लो होता हुआ नज़र आ रहा है। ये मैं बहुत पहले का सिनेरियो बता रहा हूँ। अब क्या है कि काफ़ी समय हो चुका है जो एक तरीके से व्हीकल्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। आज के टाइम पर तो व्हीकल्स वगैरह रिपर्पस किए गए बहुत सारे प्रोग्राम्स के अंदर, पोलियो जो पोलियो को कम करने के लिए यहाँ पे प्रोग्राम्स चलाए गए, ब्लाइंडनेस को कंट्रोल करने के लिए प्रोग्राम्स चलाए गए, अलग अलग लेवल पर प्रोग्राम्स चलाए गए थे। ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये पहले इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो रही है, लगभग चालीस साल से पहले वाले इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो रही है। तो आपको ध्यान रखना है कि उस समय जो है एक तरीके से जो हेल्थ स्टाफ था वो काफ़ी हद तक कम था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, जब पहले की ज़माने की बात है तो वहाँ पे हेल्थ स्टाफ ऑब्वियसली बात है कम रहता था, डॉक्टर्स, नर्सेस और भी बहुत सारे लोग जो हैं ये सब बहुत ज़्यादा कम हुआ करते थे।
ठीक है, तो लगभग यहाँ पे 40 साल पहले की बात हो रही है, तो ये सब बहुत कम हुआ करते थे। लेकिन आज के टाइम पर क्या है, हम लोग इसी मिस्टेक को वापस से दोहरा रहे हैं, क्योंकि आज के टाइम पर हम लोग पैसा सब जगह पर लगा रहे हैं। पहले जैसे सिनेरियो था, पहले जैसे मैंने आपको बताया इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वर्क किया गया, सभी चीज़ के ऊपर वर्क किया गया, लेकिन हेल्थ स्टाफ नहीं बढ़ाए गए। और वही वाला सिनेरियो आज के टाइम पर आपको देखने को मिलेगा, सभी चीज़ के ऊपर पैसा लगाया जा रहा है, लेकिन हेल्थ स्टाफ्स जो है आज के टाइम पर नहीं बढ़ाए जा रहे हैं, डॉक्टर्स नर्सेज को नहीं बढ़ाया जा रहा है। जब तक आप इन हेल्थ स्टाफ्स को नहीं बढ़ाओगे तब तक कहीं से कहीं सोल्यूशन नहीं निकल कर आएगा, खासकर इस हेल्थ सेक्टर के अंदर। अब यहाँ पे आपको मालूम होगा कि 8 जुलाई 2021 की बात है, यूनियन गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है Indian COVID 19 emergency response health system preparedness package को। यहाँ पर काफ़ी सारा पैसा लगाया जाएगा ताकि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बूस्टअप किया जा सके, साथ ही साथ जो थर्ड वेव आने वाली है कोविड की उसको एक तरीके से टैकल किया जा सके, उससे पहले हम लोग प्रिपेयर हो चुके हैं। साथ ही साथ जो कोविड नाइन्टीन बेड्स है उसको इम्प्रूव किया जा सके, साथ ही साथ जो ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी को बढ़ाया जा सके, ऑक्सीजन को सप्लाई बराबर करा जा सके, जो भी यहाँ पर एसेंशियल मेडिसिन है उनको पूरा किया जा सके। देन उसके बाद इक्विपमेंट्स वगैरह को परचेज़ कर लें हम लोग, साथ ही साथ जो हमारे बेड्स हैं उनको एक तरीके से और ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जा सके। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बोली जा रही हैं, इसी के लिए यहाँ पर ये पैसा दिया गया है और ये पैसा कहीं ना कहीं आप देख पाओगे पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर लगाया जा रहा है। और यहाँ पर ये चीज़ें बोली गई हैं कि देखो नोवल कोरोना वायरस से पहले भी जो भी यहाँ पर पैसा लगाया गया है वो सब का सब इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर लगाया गया है। क्वेश्चन ये है, वैकेंसीज आपको बहुत कम देखने को मिलेंगी गवर्नमेंट हेल्थ फैसिलिटीज़ के अंदर, जिसके ऊपर आपको काम करना है आपने वही काम नहीं किया है, सारे इंफ्रास्ट्रक्चर कर दिया लेकिन डॉक्टर्स नहीं होंगे तो क्या फ़ायदा इस इंफ्रास्ट्रक्चर का। ठीक है, जो हेल्थ स्टाफ है वो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा, doctors, nurses, laboratory technicians, pharmacist और आप कह सकते हो रेडियोग्राफर्स और भी बहुत सारे लोग हैं, ये आपको बहुत ज़्यादा कम लोग देखने को मिलेंगे और पूरा का पूरा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर इनके ऊपर ही डिपेंड है। आप लोग अगर इन सब चीज़ों के ऊपर पैसा लगाओगे, जो इक्विपमेंट्स हो गए या फिर बेड्स हो गए, जो वेंटिलेटर्स हो गए, लेकिन जब तक यहाँ पर हेल्थ स्टाफ नहीं होगा तब तक ये किसी काम के नहीं है। तो आज के टाइम पर वर्क फोर्स शॉर्टेज आपको देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट का कहना यह है कि देखो बहुत बड़ा गैप है ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बीच में, साथ ही साथ जो ये वर्क फोर्स है इनके बीच में एक बहुत बड़ा गैप है। ठीक है, आप कह सकते हो जो ये इंटेंसिव केयर यूनिट बेड हो गया, वेंटिलेटर हो गया, ये किसी काम के नहीं है जब तक यहाँ पर स्टाफ नहीं होगा। ठीक है, जब तक आपके पास एक ट्रेंड स्टाफ नहीं होगा, एक वेल डेवलप्ड स्टाफ नहीं होगा, एक डॉक्टर नर्सेस अच्छे से यहाँ पर प्रिपेयर्ड नहीं होंगे, तब तक यहाँ पर आपके पास ये जो भी वेंटिलेटर है, चाहे कितना भी तगड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम हो, वो आपके किसी काम का नहीं है। तो यहाँ पे जो वर्क फोर्स है उसके बीच में एक बहुत बड़ा सा आपको गैप देखने को मिलेगा। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर वर्क करना ही पड़ेगा। एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल यहाँ पर यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने मई 2020 की बात है, इन्होंने यहाँ पर 300 एपिडेमोलॉजिस्ट को यहाँ पे अनाउंस किया था रिक्रूट करने के लिए।
ठीक है, अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि अमंग the states अगर हम लोग बात करें तो ऐसी चीज़ हम लोग को देखने को मिलेगी कि देखो यहाँ पे बहुत सारे स्टेट जो है अच्छा काम कर भी रहे हैं, लेकिन बहुत सारे स्टेट्स के अंदर देखो इस टाइप की वैकेंसीज वगैरह नहीं लाई जाती हैं। साथ साथ देखो यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, हेल्थ स्टाफ को हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा लाना पड़ेगा। डॉक्टर्स हो गए, नर्सेस हो गए, इन लोगों को यहाँ पर आज के टाइम पर इनकी जो वैकेंसीज है वो एक तरीके से अनफुलफिल्ड है, उनको हम लोग को पूरी तरह से फुलफिल करना होगा। जो ये कोविड नाइन्टीन पैकेज है ये पूरी तरह से हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस करता है और हम लोग को ज़रूरत यह है कि हम लोग एक एक तरीके से दूसरी चीज़ यहाँ पर इंप्लीमेंट करें। दूसरी चीज़ इंप्लीमेंट ये हो सकती है, जो वैकेंसीज़ है हेल्थ स्टाफ की वो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि पैसा आप लगा रहे हो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर बढ़िया है, लेकिन जब तक यहाँ पर हेल्थ स्टाफ नहीं होगा तब तक यहाँ पर ये किसी तरीके से वर्क नहीं करेगा। वही चीज़ें बार बार दोहराई गई हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि आर्टिकल के अंदर एक लाइन होती है वो बार बार यहाँ पर रिपीटेडली आपको देखने को मिल पाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे ज़रूरत यह है कि जो यूनियन हो गया, स्टेट गवर्नमेंट हो गया, ये दोनों ही मिलकर यहाँ पे काम करें। ठीक है, इन दोनों को यहाँ पर पूरा का पूरा एक फाइनेंशियल पैकेज अनाउंस करना पड़ेगा ह्यूमन रिसोर्स के लिए। ठीक है, यहाँ पर एक तरीके से दोनों को मिलकर ये जो भी यहाँ पर हेल्थ स्टाफ है उसको बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर एक आप कह सकते हो ये जो कोविड नाइन्टीन पैंडमिक है ये आपको देखने को मिलेगा कि ये देखो इंफ्रास्ट्रक्चर शॉर्टेज यहाँ पर देखने को मिला। चलो कोई बात नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर शॉर्टेज के ऊपर काम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें हेल्थ सेक्टर को थोड़ा सा बूस्टअप करना है तो वहाँ पर आपके पास होना चाहिए एक हेल्थ पूरा का पूरा बढ़िया सा स्टाफ। उसी वजह से हम लोग इंडिया का जो हेल्थ सिस्टम है उसको पूरी तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि अगर आप लोग ये चीज़ें नहीं करोगे तो आप लोग मतलब वही गलती दोबारा से दोहरा रहे हो जो कि 40 साल पहले गलतियाँ दोहराई गई थी। हमारे पास हेल्थ सिस्टम था, पैसा हम लोग खर्च रहे थे बहुत ज़्यादा, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर सारा पैसा खर्चा जा रहा था, लेकिन हो क्या रहा था, फाइनली हम लोग अपने हेल्थ स्टाफ के ऊपर पैसा नहीं खर्च रहे थे। तो ये चीज़ें वापस से गलतियाँ दोहराई जा रही हैं। अगर आप लोग ऐसी चीज़ें वापस से करोगे तो वो चीज़ें वापस से दोहराई जाती हुई नज़र आने वाली हैं। तो फोकस क्या है, हेल्थ स्टाफ के ऊपर, ये चीज़ें आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। Then उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पे अफगानिस्तान तालिबान को लेकर बातचीत करी गई है। इंडिया को डायरेक्टली एंगेज करना चाहिए तालिबान 2.0 से। अब ये क्या है एग्जैक्टली तो आपको मालूम होगा कि अफगानिस्तान में आज के टाइम पर क्या प्रॉब्लम्स है, तो डिस्कस करते हैं। यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि देखो यूएस आज के टाइम पर अफगानिस्तान से पूरी तरह से विड्रॉ कर रहा है, काफ़ी हद तक विड्रॉ कर चुका है। इकतीस अगस्त लास्ट डेट रखी है अपनी पूरी तरह से, वहाँ पर आप कह सकते हो कि विड्रॉ कर लेगा अपने ट्रूप्स को। और इसकी वजह से, विड्रॉ करने की वजह से आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा बवाल क्रिएट हुआ है। बवाल क्रिएट होने की वजह से अफगानिस्तान में क्या हुआ है, तालिबान ने बहुत सारे एरियाज़ को जो है कैप्चरिंग कर ली है उनकी। अब उसी की वजह से जो इंडिया है उसने भी अपना कॉन्सुलेट वगैरह वहाँ पे बंद कर दिया है। जो एम्बेसी होता है उसी की तरह यहाँ पे कॉन्सुलेट होता है, उसको एक तरीके से टेम्प्रेरी बेसिस पर बंद किया गया। अपने जो भी वहाँ पर इंडियन डिप्लोमेट्स थे, इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस थी, उनको वापस से बुलाया गया है। ठीक है, एक तरीके से ये सारे स्टेप्स उठाए गए हैं, तो आप समझ सकते होंगे क्या बवाल क्रिएट हो रहा होगा वहाँ पर। उसी के साथ बहुत सारे इंडियन कॉन्सुलेट ऑपरेशंस थे, उनको यहाँ पे सस्पेंड किया गया।
बहुत सारे एरियाज़ के अंदर, तो अफगानिस्तान से बेसिकली यहाँ पे डिप्लोमेट्स वगैरह को बुला लिया है। अब यहाँ पे बोला यह जा रहा है, देखो न्यू दिल्ली का डिसीजन ये है कि यहाँ पर हमने जो है अफगानिस्तान से इन सब चीज़ों को विड्रॉ किया है, ठीक है। अब यहाँ पर विड्रॉ करने का ये सारा हमने देखने को मिला। रीज़न यही है कि इसके पीछे जो है तालिबान एक काफ़ी ख़तरनाक आपको देखने को मिलेगा। इसने काफ़ी हद तक यहाँ पर बवाल क्रिएट कर दिया है अफगानिस्तान के अंदर। और बोला ही जा रहा है आज के टाइम पर अफगानिस्तान में भारत की बहुत सारी एसेट्स आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। वहाँ पर भी एक बहुत बड़ा खतरा देखने को मिल जाएगा इस इस पूरे पर्टिकुलर सिनेरियो के अंदर। यहाँ पर अब क्या है, इंडिया को जो है अपना पूरा का पूरा नेशनल इंटरेस्ट को देखने के बजाय यहाँ पर एक, एक तरीके से आप कह सकते हो नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए ओपन टॉक करनी चाहिए तालिबान के साथ, ठीक है। इससे पहले कोई देर हो जाए, इससे पहले हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो ख़राब हो जाए, तो इससे पहले क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को तालिबान से बातचीत करनी पड़ेगी। तालिबान से बातचीत करने के रिगार्डिंग हम लोग को देखो यहाँ पर कोई ऐसा नहीं कि हम लोग तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं कि हाँ तालिबान को सपोर्ट किया जा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये यहाँ पे तालिबान आज के टाइम पर चिंता वाली बात है। तो इसके रिगार्डिंग हमारा काम यह है कि यहाँ पर सिनेरियो सही हो जाए, इन्वेस्टमेंट वगैरह जो हमारी है वो बच जाए, प्लस जो है यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर भी थोड़ी सी पीस जो है वो मेंटेन हो जाए, क्योंकि आज के टाइम पर पूरा का पूरा आप देख पाओगे लगभग 40 डिस्ट्रिक्ट्स को जो है अफगानिस्तान के अंदर तालिबान कंट्रोल कर चुका है। तो यहाँ पर ये जो टॉक टू the Taliban, ये एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे बातचीत कर कर कुछ यहाँ पर एग्रीमेंट्स करने के बाद, कुछ यहाँ पर उनकी सुनने के बाद क्या कर सकते हैं हम लोग, चीज़ों को सेटल डाउन कर सकते हैं। अफगानिस्तान में भी इससे सेटलमेंट देखने को मिलेगा। प्लस जो है इंडिया का जो भारी भरकम इन्वेस्टमेंट है अफगानिस्तान के अंदर, वहाँ पर भी आप कह सकते हो थोड़ा बहुत हमें रिलीफ देखने को मिलेगा, क्योंकि हमारा इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है। इन्वेस्टमेंट के ऊपर मैंने आपको पहले भी एक आर्टिकल डिस्कस करके दे दिया है। ओके, नाउ यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, बोला ये क्या है कि देख पाओगे एक यहाँ पर क्या है एग्जैक्टली आज के टाइम पर जो भी सिनेरियो क्रिएट हो रहा है, इसके बीच में ज़रूरत यह है कि एक बातचीत होनी चाहिए। इंडिया जो यहाँ पर बातचीत कर सकता है। जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से इनॉग्रल सेशन भी किया था। और आने वाले टाइम पर देखो दोहा के अंदर एक बातचीत होने वाली है, लेकिन दोहा के अंदर अफगानिस्तान तालिबान के अंदर ये बातचीत होगी। लेकिन अभी क्या है, अभी यहाँ पर उससे पहले हम लोग को यहाँ पे बातचीत करनी पड़ेगी। इंडिया जो है आज के टाइम पर एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इसके अंदर, ठीक है। इंडिया जो है यहाँ पर बातचीत कर सकता है यहाँ पर तालिबान से, और जो है काफ़ी हद तक जो है चीज़ों को संभाली जा सकती हैं। लेकिन यहाँ पर देखते हैं क्या होगा। आज के टाइम पर बोला जा रहा है पांच पॉसिबल रीजंस बताए गए हैं न्यू दिल्ली को यहाँ पर बातचीत करनी चाहिए, तालिबान के साथ एंगेजमेंट को स्लो रखना चाहिए, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो यहाँ पे आप कह सकते हो पहला यह है कि न्यू दिल्ली ने यहाँ पर चूज़ किया है आज के टाइम पर। अगर यहाँ पर न्यू दिल्ली चूज़ ये करता है कि तालिबान के साथ डायरेक्टली हम लोग इंगेज करें, डायरेक्टली बातचीत करें, तो इससे क्या होगा, जो अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट है अशरफ गनी साहब, ये क्या करेंगे, ये एक तरीके से इंडिया से ऊपर से ट्रस्ट इनका हट जाएगा। और आप कह सकते हो कि इंडिया अब यहाँ पर क्या होगा कि देखो ये क्या होंगे, ये चाइना की साइड पर चले जाएंगे, चाइना के साथ साथ जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उनकी तरफ टर्न होते हुए नजर आएंगे। ऐसा चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी, एक तरफ से अफगानिस्तान इंडिया के अगेंस्ट में देखने को मिल जाएगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। देन उसके बाद और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं, और चीज़ें आपको ये देखने को मिलेंगी कि देखो जैसे हम लोग एक तरीके से यहाँ पर तो होता क्या है वो चीज़ें आगे हम लोगों को देखने को मिलेगी। उसके साथ यहाँ पर ये भी देखने को मिलेगा इंडिया को ज़रूरत है आज के टाइम पर आ, कि देखो यहाँ पर क्या हो जाए, सारी पार्टीज़ जो भी अफगानिस्तान के अंदर है उनको साथ में लेकर बातचीत करी जाए और वहाँ पर एक तरीके से पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन किया जाए, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलेंगी। देन उसके बाद यहाँ पर वापस स्पेंडिंग के बारे में बातचीत हो रही है कि इंडिया का बहुत बड़ा स्पेंडिंग आपको देखने को मिलेगा अफगानिस्तान के अंदर, तो वही बार बार चीज़ें वापस से दोहराई गई हैं, यही सिनेरियो यहाँ पर बोला गया है। तो क्वेश्चन यह है कि देखो एंड में अगर हम बात करें इंडिया का जो एंगेजमेंट है तालिबान के साथ वो यहाँ पर अचीव हो सकता है, अचीव नहीं भी हो सकता है, बट यहाँ पर जो एंगेजमेंट नहीं होने वाला है वो डेफिनेटली इंडिया के इंटरेस्ट को हर्ट करेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि इंडिया को एंगेज करना चाहिए तालिबान के साथ, बातचीत करनी चाहिए, ठीक है, यहाँ पर राइटर का कहना है, और बातचीत करने के बाद जो है चीज़ों को काफ़ी हद तक रिजॉल्व करना चाहिए। अगर हम बातचीत नहीं करते हैं तो इंडिया का जो इंटरेस्ट है वो काफ़ी हद तक हर्ट होता हुआ नज़र आने वाला है यहाँ पर, ठीक है। और साथ ही साथ हो सकता है हम लोग जो है चीज़ों को मेंटेन कर पाएँ, तो ऐसी चीज़ें भी यहाँ पर देख सकती हैं। साथ ही साथ एक ओपन एंगेजमेंट होना तालिबान के साथ, देखो ये एक इंपॉर्टेंट हो सकता है। देन यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ओके, देन उसके बाद यहाँ पर आता है नेक्स्ट आर्टिकल, ज़्यादा इसमें आप कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आर्टिकल चर्चा करता है यहाँ पर प्रोसिक्यूटर not persecutor, मतलब यह है देखो स्टान स्वामी वाला केस मैंने अभी हाल ही में डिस्कस किया था। एक फादर स्टान स्वामी थे, ठीक है, इनकी बेसिकली डेथ हो चुकी है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि इनको गिरफ्तार किया गया था, जो ये भीमा कोरेगांव केस वायलेंस हुआ था 2018 में, उसके बेसिस पर इनको अरेस्ट किया गया। 2018 के बाद इनके बाद उनके ऊपर बहुत सारे चार्जेस लगा दिए गए, एक तरीके से यूएपीए के अंडर बहुत सारे चार्जेस लगा दिए गए, राजद्रोह के चार्जेस लगा दिए गए, ठीक है। अब आप कह सकते हो सरकार के खिलाफ ये बोल रहे थे, उसके खिलाफ बहुत सारे चार्जेस लगा दिए गए। इन्होंने वायलेंस क्रिएट किया है कंट्री की सॉवरेनिटी के लिए, काफ़ी खतरा थे, इसके ऊपर बहुत सारे चार्जेस लगा दिए गए। तो बोला ये जा रहा है कि देखो इतने सारे चार्जेस लगा दिए गए थे, हालांकि ये इंसान बीमार था, इनको यहाँ पर दिमाग की बीमारी थी, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। कुछ यहाँ पे मेमोरी से रिलेटेड यहाँ पे बीमारियाँ देखने को मिल पाएंगी। तो अभी क्या है कि हुआ क्या है कि इनको अरेस्ट कर लिया गया था। अरेस्ट करने के बाद इनकी हेल्थ वगैरह काफ़ी ख़राब थी, फिलहाल अब यहाँ पर इनकी डेथ हो गई है। उसी वजह से हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में भी थे, मैंने आप लोगों को इनके बारे में काफ़ी डिटेल में बताया भी है। नाउ जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, यहाँ पर आप देख पाओगे पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, यहाँ पर बोला जा रहा है जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है बेसिकली यहाँ पर जो इन्वेस्टिगेशन करने वाली एजेंसी है, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर फादर स्वामी की जो रिक्वेस्ट है उसको बार बार रिजेक्ट किया है, क्योंकि फादर स्वामी यहाँ पर मांग रहे थे बेल, ठीक है, उनको बेल चाहिए, अपना इलाज करना हुआ है थोड़े टाइम तक, ठीक है। तो यहाँ पर इन चीज़ के रिगार्डिंग उनको बार बार मना किया गया और फाइनली जो आप देख पाओगे इनकी डेथ भी हो गई है और एक डिजीज़ से गुजर रहे थे ये, इनको मेमोरी से रिलेटेड बीमारी थी, ठीक है, ब्रेन से रिलेटेड बीमारी थी, भूलने की बीमारी थी, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है प्रोसिक्यूटर की तरह यहाँ पर वर्क आप कह सकते हो, जो ये public role of public prosecutor यहाँ पर देखने को मिला है। एक तरीके से इन्होंने पूरी तरह से प्रोसिक्यूटर मतलब इन्वेस्टिगेशन वगैरह चीज़ें देखने को मिल जाती हैं।
अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि और क्या क्या बोला गया, जैसे मैंने बताया फादर स्वामी को पार्किंसन डिजीज़ था, ठीक है, काफ़ी ये ओल्ड भी हो चुके थे, इनकी डेथ हो गई थी। अब यहाँ पे जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है इन्होंने यहाँ पर हर एक जगह पर एक तरीके से आप कह सकते हो इन्वेस्टिगेशन करनी है। उसके बाद इनके ऊपर बहुत सारे चार्जेस भी लगाए गए हैं, बहुत सारे चार्जेस जो है अलग-अलग एरियाज़ के अंदर लगाए गए, जैसे मैंने आपको बताया यूएपीए के अंडर में और भी बहुत सारी अलग-अलग जगह पर चार्जेस लगाए गए थे, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर इन्होंने बेल मांगी तो बेल ना मांग, बेल मांगी थी, लेकिन यहाँ पर इनकी जो है उसके रिगार्डिंग डेथ हो गई है। फिलहाल यहाँ पर बेल वगैरह इनको मिली नहीं। एट द लास्ट, बिल्कुल लास्ट टाइम पर जो है इनको एक तरीके से इलाज के लिए भेजा गया था, लेकिन उसके बाद इनकी डेथ हो गई थी। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है। बोला यह जा रहा है थोड़ा सा हम लोग को अपने जो ये जस्टिस सिस्टम है उसके अंदर थोड़ा सा बदलाव ये करना पड़ेगा, और यहाँ पर थोड़ी सी जो ऐसी दिक्कतें देखने को मिल रही हैं उन दिक्कतों के ऊपर थोड़ा बहुत हम लोग को यहाँ पर ये सोल्यूशन लेकर आना पड़ेगा। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। आर्टिकल काफ़ी बार डिस्कस कर चुका हूँ, इस वजह से यहाँ पर ज़्यादा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके बारे में भी मैं काफ़ी बार आप लोगों को बता चुका हूँ। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि आज के टाइम पर जो ओपेक हैं, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़, जो यहाँ पे इनके बीच में डील हो रही है, ये लोग सेटअप करने वाले हैं क्रूड प्रोडक्शन को, ठीक है। अब यहाँ पर जो एक तरीके से आप कह सकते हो क्रूड का प्रोडक्शन होगा, यानी कि जो ये एक तरीके से जो ये कंट्रीज़ है ना जो ओपेक के अंदर में आती हैं, ये सब ऑयल को प्रोड्यूस करती हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, जो कच्चा तेल होता है उसका प्रोडक्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा, और इससे क्या होगा, जो प्राइसेस वगैरह है वो कम होते हुए नजर आएंगे, ठीक है। लेकिन अभी क्या हो रहा है आज के टाइम पर तो प्राइसेस आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पे क्या है ना, इस आर्टिकल में भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें डिस्कस करनी है। आर्टिकल ऑलरेडी वीडियो बहुत लंबा ऑलरेडी हो चुका है, तो इसको हम लोग कल डिस्कस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे मैं आपको मीटिंग के बारे में बताऊंगा, मीटिंग में क्या एक मीटिंग हुई थी अभी हाल ही में, उसमें क्या क्या चर्चा हुई थी इनके बीच में, ओपेक कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है। यूएई का यहाँ पे क्या रोल था, यूएई ने यहाँ पर सीधा सीधा इसमें अपोज किया था, लेकिन उसमें भी यूएई ने अपना फ़ायदा देखा था, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी मीटिंग के बारे में आपको बताऊंगा, तब आपको चीज़ें अच्छे से रिलेट हो पाएंगी, क्योंकि तो यहाँ पे कम से कम आर्टिकल में आठ से दस मिनट चाहिए डिस्कस करने के लिए। ओपेक क्या है, ओपेक प्लस क्या है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। कल मैं इस आर्टिकल को लेता हूँ, और डोंट वरी, आप लोगों अगर यहाँ पर ये वाला क्लियर ना हुआ तो इसको भी मैं कल बता देता हूँ, ठीक है। फादर स्टैन स्वामी के बारे में कल बता देता हूँ, और थोड़ा सा मैं ज़्यादा फोकस करा करूँगा कल से एडिटोरियल्स की तरफ, ठीक है, क्योंकि वीडियो हमारा थोड़ा सा लंबा हो जाता है, हम लोग जो है बाकी न्यूज़पेपर को एनालाइज करने में ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, तो हम लोग पहले एडिटोरियल को भी डिस्कस कर लिया करेंगे। एडिटोरियल के ऊपर हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, ठीक है। हाँ, मुझे भी लगता है एडिटोरियल के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, लेकिन उन्हीं के ऊपर जो कि काम के हैं, जैसे कि ये वाला आपको देखने को मिलेगा, जोमेटो के आईपीओ अभी आया है, ठीक है। अब यहाँ पर जोमेटो स्टॉक मार्केट में देखने को चढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे चर्चा हो रही है, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर यह वाला आर्टिकल है, जैसे कि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको पहले बता दी, यहाँ पर भी ज़्यादा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर क्या है, राइटर के जो भी हैं उनके व्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे। आपको क्या करना है, हमेशा राइटर के व्यूज़ के ऊपर डिपेंड नहीं डिपेंडेंट नहीं होना है, आपको अपने व्यूज़ भी रखने हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे एग्जैक्टली आपको क्या सिनेरियो है, तालिबान अफगानिस्तान की जो हिस्ट्री है वो आपको ध्यान रखनी है, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे ध्यान रखना नहीं है इतना।
एग्जैक्टली क्या क्या हुआ है और आज के टाइम पर क्या क्या दिक्कतें चल रही हैं वो यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। देन उसके बाद कोविड नाइन्टीन पैकेज को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया। ये आर्टिकल जो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल है वो इस साल के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोविड की वजह से। तो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उनके बारे में ज़्यादा डिटेल में चर्चा करेंगे। इन दोनों को भी मैं आपको, अगर आप लोगों को ये वाला समझ में ना आया हो तो कल मैं आपको बताता हूँ, डोंट वरी। कल मैंने इसके रिगार्डिंग मैंने आपको बहुत सारे नोट्स वगैरह टेलीग्राम पर ऑलरेडी दे रखे हैं, समझने के लिए हिंदी वाले नोट्स भी दे रखे हैं। और उसके बाद यहाँ पर ये आर्टिकल भी मैं कल डिस्कस करता हूँ। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है।